Congress के एक प्रवक्ता हैं Gaurav Vallabh, जिन्हें जीरो से पहचाना जाता है, लेकिन Congress को इस जीरो छाप प्रवक्ता पर इतना भरोसा है कि पहले Congress ने Gaurav Vallabh को झारखंड से विधानसभा का उम्मीदवार बनाया। झारखंड में विपक्षी गठबंधन की सरकार नहीं बनी, हेमंत सोरेन सीएम बने, लेकिन Gaurav Vallabh बुरी तरह से हार गए। लेकिन पता नहीं Congress को क्या सूझी कि Gaurav Vallabh को उदयपुर की सीट से मैदान में उतार दिया, जहां कन्हैया लाल की गला रेत कर हत्या की गई थी। कन्हैया लाल की हत्या का मुद्दा Rajasthan चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा था। PM Modi ने खुद इसका जिक्र अपनी रैलियों में किया। यही वजह है कि PM Modi ने अपने चुनावी अभियान की शुरुआत उदयपुर से ही की, लेकिन Gaurav Vallabh को अंदाजा नहीं था कि कन्हैया लाल की हत्या का मामला उनकी सियासी करियर को ही ले डूबेगा। नतीजे सामने आए तो Gaurav Vallabh बीजेपी उम्मीदवार tarachandjain से बत्तीस हजार से ज्यादा वोटों से हार गए और इस सीट पर केजरीवाल ने भी अपना उम्मीदवार उतारा था, लेकिन केजरीवाल के उम्मीदवार को महज पांच सौ वोट हासिल हुए। विधानसभा चुनाव में Rajasthan की उदयपुर सीट पर काफी सरगर्मी देखने को मिली थी। पेपर लीक, भ्रष्टाचार, तुष्टिकरण जैसे तमाम मुद्दों के साथ बीजेपी ने यहां कन्हैयालाल हत्याकांड के जरिए Congress राज में अपराध के मुद्दे को जमकर हवा दी। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव प्रचार का शंखनाद भी उदयपुर से करने पहुंचे। उन्होंने कन्हैयालाल हत्याकांड को लेकर सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनावी रैलियों में कन्हैयालाल हत्याकांड का जिक्र करके Congress को कटघरे में खड़ा किया। तुष्टिकरण का आरोप लगाते हुए उन्होंने बीजेपी और Congress के शासन का फर्क समझाया। PM Modi ने इस केस का जिक्र सिर्फ Rajasthan ही नहीं बल्कि एमपी में भी किया और Congress पर हमला बोला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि Rajasthan में खुलेआम गला काट दिया जाता है, सरकार देखती रहती है, Congress के लोग जहां सरकार में जा रहे हैं तुष्टिकरण ला रहे हैं। यही बयान उन्होंने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के बीच अपनी रैलियों में भी दोहराया था। बीजेपी अपनी रणनीति के तहत चुनावी मैदान में उतरी और जनता को अपनी बात समझाने में सफल भी रही। इसी का नतीजा रहा कि उदयपुर विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के tarachandjain ने जीत का परचम लहराया। उन्होंने बत्तीस हजार से अधिक वोटों से Congress प्रत्याशी Gaurav Vallabh को हराया। पेशे से टेलर कन्हैया लाल की अट्ठाईस जून दो हज़ार बाईस को बर्बरतापूर्ण हत्या कर दी गई थी। दुकान में घुसकर उनका गला काटा, जिसका वीडियो पूरे देश में सनसनी फैला रहा था। Report, newsofindia.